गुर्पार उतारण हार गुर्पार उतारण हार एकोंकार सपना करता पुरक निर्पो निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सेभं मैं गईनी भी वाव साथ हैं सावे पच्चे वाव साथ हैं एक वाव साथ हैं to bring abducted Indians home after their families meet her along with the Punjab Chief Minister Pakast Singh Badang. After Governor's, the government now asks all member of the national disaster management authority to resign. The heads of the national commission for women, the SCST Commission and the ICCR Chief Karan Singh also told to leave. The progress at the LCP leadership discuss, a change of guard in Maharashtra. Sushil Kumar Shinde emerges as the front runner to replace Pritviraj Chawán as the Chief कि दिखिए जिन लोगे नाम एप्यार में धजय है वो सब बड़े बड़े लोगा है और अपने आपको बचानी की बीज़ शुछ बचाना झाल थे अजिए लोगेज़ घर दो यूंजीया का था कुछ बचाना था कुछ्छ थे बचा यूंजीयर में का दूक्सान पर after Spain's exit England in Uruguay who lost their opening matches square up in a fragr 나am match today our top story this are the Ministry of External Affairs saying that the Iraqi government has confirmed the abduction of 40 Indians however the MEA declined to share further details for obvious चौत वाल बाक चनले प्स मेंसर सूछ में सुछीं तरी इंड सेस भाम इंड राजान शूराज इंड gotta there has now reached Baghdad to coordinate efforts well this is our special focus for that much more let's cross live to Anubha Bosley who is in conversation with the family members of those abducted yes family members of the 40 Indians abducted in Iraq have met the external affairs minister this evening they're now joining us here in our studios in CNN IBN let me introduce to them to my to my left is Harbhajan Kaur her son Har Simranjeet Singh has been abducted in Iraq next to her is Charanjeet Singh his cousin Nishan Singh has been abducted and to my far left is Kashmir Singh his son-in-law has been abducted in Iraq but what Shukriya yaan par hamaari studios manek sastriya kaal satsi yaanam sabse pehle aapse jana chaoonga Harbhajan ji Kaur ji aap mili hai mantri se aah kya keha hai mantri sahaba aapse kis tarahka ashwasan diya hai onnhoon na kaha hai ke ham jowa bhi hamasa ban pad again haam kari ngi ono na ashwasan diya aur mujhe puri ameida a kwa hong jurao kari ngi maata wa guna nha naka jinnah ho sekoot de to jyaadha kata hain ghi. कितना समय उन्होंने आपको कहा है कि कितना समय लग सकता है कुछ अच्छी ख़बर आने में उन्होंना ने इस बारे निए उन्होंने टाइम लग सकता किसी तरह का टाइम फ्रेम बताया एक हफ्ता दस ते आपकी आखरी बार अपने बेटे से कब बात हुई थी? की वैह von 10 जून को जो 10 जून को को in उस बात्सीत में अन्होंने आपको क्या बताया था ? छिक शिए है कि थीए तरह कराब मैं खानते से हुआ ये मेरा तोड़क गला कर आप ही तो इसी है मॉन करने तस्तों भी अच्छा उस वक्त आपको किसी इस बात का बिकुल अंदेशा और आपको बेटे ने जब आप से बात की तो भी इस तरह का कोई अंदेशा नहीं दिया कि वहां पर हाला थोड़े से खाऊप दोड़ा ना जितरा हड़ बढ़ाया माजलब थोड़ा थोड़ा जितरा लगदा ही आपको कब पता चला कि वहां पर इराथ में हालात इतने खड़ाब है इतने ख़ेट की वहां हिएग आपको करा ने चीजिख है रख जि llamता अवां सी इसकताम मेना उस्यादी का ज़्यूत आपो करें वहीं अप्छित मुकु ओर सिर्कशित यूबुмос cemetery मेरे उते ही कभजा कर ले ना, ता नुए थे कतरावा, ता डीसादे ना कोई लडाई ने इलाका बताया, किस इलाके में थे वो तब? मौसुल में, और जब वो इराक गए थे काम करने के लिए ये कब की बात है? जुलाई 2013 से लेके अब तक वो आप से बातचीत, आपकी फोन पर बातचीत होती रहे हैं? बात कोश था, उन्हों गदी दा बहुश आऊ गही है, तो गद्यों गई मेला, ते अब कोई गालने, भौद वधी आई, पर रहे जड़ा, ये किसे देवास दी गालने, ये रहा हाँ, हलाँ खराब हो जने तो कहे देवास दीगालने. आज मीडिया चानल को कुछ-कुछ ख़बर दी गई है, कि शायद जो 40 भारतिय नागरिक है, उनका लोकेशन थोड़ा बहुत पता चला होगा, इस तरह की किसी तरह की बात की मंत्री साहिबा ने जब आप से बातचीत की, जब आप से मिली, इस तरह का आपको कुछ बाताया अधी मतलब प्रण जब भात अधी जब आपको को कुछ उनने सपशते ने थाया है, वैसे उनका भापी है, मतलब ज़ड़े ने सारे ठीटा, तरह की बाता ही, जब आप से ने नाली मतलब तड़ा होगी राहत मिल गया, पिछलो है ठीक है, कोई ने आज तरह की पास्पोर्टे जिला नहां पार कि उसी वेले तिक टिक टिक टिकर वागे ते ते रहें और वापस ले हों दी चैरंजीत सिंग जी हमने बहुत सारे परिवारों से पिछले 48 गंटों में बात की और आप में से कई लोगों के संपर्क रहे हैं अपने अपने फैमिली मेंबर से आपका निशान जी से कब आखरी बात चीत हुई थी मैं संडे को चार दिन पहले तो ताब उसने बताया कि हमारा ना आई अचाई ग्रोव ने जो हमें दागा बनाने वाडी कंपनी थी कोई मिल थी कोटन मिल थी वहां पर रखा हैं तो उसने लिए प्यले हमें दार था भी हमें कुछ कहेंगे तो फिर उन्हों ने हमें भी जला बन्मात होना पंजाम में तो हमें कोई परिशानी निए एप अपरेशानी निए रहे तो हमारी मदद करना चाहते हैं मदद ये करेंगे हम आपको कमपनी से आ जो आपकी पेमेंट आडिया आडी है सही कंपनी थारी था मैं रहती है, जो इसी के तीन मेन की लिए तीन ही चारी लिए वी तो वी खरी ब्रदर ने बताया कि जो आईसित गृप प्रदब ता टुम्ह। थाड़ा छिलाजे ता इसी तानु तन तन खा़ दुआ के दौगा है इसके बारे में उन्होंने आपको कुछ अंदेशा दिया था? मैं बताया था जब 10-11 तारीको उन्होंने वाटसेप हमें आडियो मैसे बेजे एक उच वाँ की तब बताया था हमारी जो कंपनी है उसे एक किलो मीटर दूर में सूल शेर था तो वहां से वीडियो बेज़े थे खीजिगे भी वहां पर दुमाकी हो रहे हैं आच्छा पर हमें रात को चैन नींद नहीं आती हम्हां काई लोगों से जिन से अमने बात की थी उन्होंने ये भी कहा था कि जो उनकी कंपनिया है कंस्ट्रक्शन कंपनिया है वो करीबन 7-8 त आच्छा काना बड़नी कि ये वहां सार्थितन साथ्वि अट बचजनी है तो आट आपके अपन दॉप आपके असे जाते हैं समगा में काम करने के लिए तो बहुत सारी जो जो कंपनी और कांदी हम्हें इस मोदों दूख सब्सक्रक्शन कंपनीया है कश्मिर सिंग जी यह सबसे पहले एक पासपोर्ट ले लेती हैं यह भी हुआ है अपने पास इनके पास कोई पासपोर्ट नहीं है कोई डाकुमेंट नहीं है तो जो बात उनने बताई है वो यह बताई है कि हारे कमपणी अले बाग गए हमें हमें छोड कर यह जुरूर बोल दो जो जोड़े निवाची कप्चर लरा झालाइक फूनल कट सynnए हो जार स्पठ चॉर में पासपोर्ट रैज़ा भास इकली ते लगए हुआ है तो किते दिन होगा है कि कोई किजी तरह किसी तरह किस बात्स्निय के पासदे बाद स्टी के लिगए 21 पन टों πα ay एक रही जो हो किया सत्रा पोल्य टिरह दो हो और खुला वहां आगि था जिया है, मैं अच्छ रुटेंग टान पूर तो तो उसने भी एतना ही ठीक हैं। तो हमारी भी उस तारора ठारण के बीश्म में बाद उजी थी नश्ताइब करें ह। मेरे मासली छी थी औज हम आतरान शीन Newsome नों का यहंका निशान सींग करें। तो उसने हां गया भी हां मासी में ठीग गया, तो फिर फून बंद हो गया मैं जाइर सी बात है आपने इस सब चीजे रखी होंगी मंत्री साहिबा के पास लेकिन मंत्री साहिबा की तरफ से किसी तरह का आश्वासन है कि बातचीत शुरू हो गई है क्योंकि आपने अब खबरों में देख लिया हुआ कि जो आइसिस ग्रूप है ये एक ये जिस तरह की काम कर रहा है उसने काफी लोगों को देहला दिया है अल-काइदा से इसको माना चाता है बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि आइसिस की बाद पर यकीन नहीं किया जा सकता जब आपने ये सब चीजे मिनिस्ट्री अफ एक्स्टरनल अफेर्स को बताई है या उनके अधिकारियों को बताई है उनका क्या कहना रहा है आपको उन्हों ने तेक है भी हम एक अपना राजदू तो जब पहले रह चुका है जब आपने जनके उनके साथ मलाब हैं वो करेंगे उनके मलाब करने के बदो बच्चों को ढूंड़ेंगे कहा है पर जो आया शाहिए तो जब तक उद्र लड़ाई का कोई फैनल नहीं होता तब तक उसकार के सब्साद तो लड़ेंगे बात करने में मुश्कल होजेगी प बात करके कुछ ने कुछ हाले निकले वो सकता उनोंने बयान दिया था पीजिए पार्ता सरकार हमारे साथ कोई रिलेशन करे तो हम उनको वाफस दे सकते हैं यह मैदम यह भी हमें बता रही थी कि मंतरी साहिबा के तरफ से यह भी कहा गया है कि जो ट्रावल डॉक्युमेंस इन चालीस लोग के पास कोई भी ट्रावल डॉक्युमेंट तो उसके लिए सरकार क्या कह रही है किस तरह से इडेंटिफिकेशन किया जाएगा हम अपने परफों खाली पासबोर्ट बेज रहे हैं आचा जब तक आदमी हमारे पास आजेंगे जैसा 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 नाम लेखे अजीब सा सवाल है कभी वापस आएंगे और बिल्कुल जैसे सरकार ने उमीद की है सरकार की पूरी कोशिशे है आप वापस बेजेंगे उसको कभी? नए पहली बार गये हैं और आपने का जुलाई 2013 से गये हैं किया लगातार पैसे आते रहे? कितने पैसे आते थे? बार एक पधै आचाँ तो अब यारे ओना जोर। यूरे का मेल चार मैने की 3 महीन इंगे लिएकिए लिए कर ठावतिके 3-4 महीने छोड़ के बाटन घाए को दो ऑनेथा है तो कितनी salary अभी आगी है कितने महीनेों की अफट के बाटन चील फट था है मंत की तो वैसे रख नहीं रहते हैं तीन मन्त की देनिया चार मन्त की होगी तो तीन मंत की पेले आई आई तीन की दो आई चार मान्त लेकिन जाहिर सी बात है कि अब आप इस सालरी पे जादा जोर नहीं जोर नहीं है अब जल से जल उनसे संपरको तो कोई ख़़र आए कुछ से नहीं चाहते हैं हम अपना बेटा इस चाहते हैं आपको आपका बेटा बिल्कुल मेलेगा अखरी सवाल बारत सरकार की तरफ से क्या कहा गया है आप अपने घर जाए हम आपसे संपर करेंगे हैं बिल्कुल वांदे भी तानुए थे कोई करनी लोड़िए अची खोद आप कारवई करनी है अब आपको लग रहा है कि अपना कोई दूदोते पेजी ता आप अप बीचिल वांदे तो आप लोग आज कैसे जा रहे हैं कुछ गंटों में जा रहे हैं संतुष चारें हैं साइपिंगा आपको इस्सार करेंगी अच्छी घपर आएगी अगर सरकार कम शुरू कर देता प्र तकरेंगेंगाव पारसों बहाएगा कि आपका प्राव अज़ और गोखाब का नहीं टावाइगा गोगाद का छुछ एखाब के लिए अजय में पिर विष जल्द से जल्द से जल्दे युणने का वहाँ है जननारे सन होदे दे विश्वाशा भी कमा, कि मा अपड़े बच्याना कज भी बुरान सब्सक्राइब जननारे सब्सक्राइब अमयान मिनीस्र शूफिल कृमार शिंदे में इस प्रूंटफित अच्थावान में तूस्षे इस प्रूंट रिजर्जीना स्वित्विराच चिवान इसे न्यूंक इस आफ एक आंधेन अध्प ठील met to discuss the matter. Vikhe Patel and Balasai Thorat are also being considered for the post. Well, controversy remains over the union government asking UP-appointed governors to resign and already there are reports of others also being asked to step down. The National Disaster Management Authority Vice Chairman Shashidhar Reddy has resigned after a directive from the centre. Five other NDMA members, including former IPS officer Salim Ali, who investigated the Ishrat Jahan case, have also stepped down. The Narendra Modi government has also asked the National Commission for Women's Chief Mamata Sharma, the SEST Commission Chief P.L. Punya and ICCR Head Karan Singh to step down. A quick round-up of more national news. The BJP has come out in full support of Union Minister Nihal Chand who has been accused of rape. The party says his name wasn't there in the first FIR and the case against him is politically motivated. But pressure continues to mount. The minister himself remains defiant and has ruled out his resignation. The victim, meanwhile, has appealed to the government for help saying her life is in danger. DMK Chief Karanandhi has hit out at the centre after the Home Ministry issued a directive asking bureaucrats in all states to post official comments on social networking sites in Hindi. Karanandhi accused the government of imposing the Hindi language on other states and treating non-Hindi speakers as second-class citizens. Now to the Preeti Zinda police case. The Mumbai crime branch has recorded Nusli Vardia's personal assistance statement who had stated that he had received threatening calls from the underworld. Initial reports suggest that the calls reportedly went from underworld on Ravi Pujari. The Vardia group had filed a police complaint yesterday. Meanwhile, the BCCI official Ankit Baldi's statement has been recorded. The Intelligence Bureau has prepared yet another report on NGO Greenpeace recommending the cancellation of permission given to it for collecting funds abroad. Earlier, an IB report had said that Greenpeace was a threat to national economic security. That's all we could pack in on News 360, but the news continues here on CNN and IBN. Do stay with us. We'll see you next time.